बहुत ही सुन्दर दिन और हमें आज बहुत अच्छा क्रिकेट देखने को मिलेगा टॉस का समय दोनों कप्तान मौजूद हैं चलिए देखते हैं हेड्स मांगा है और ये टेल्स हैं कप्तान ने बॉलिंग करने का निर्णे लिया है बल्ले बास को शॉट्स थोड़ा नियंतरण से खेल दे होगे क्रीस पर जमे बल्ले बास ने अच्छा अनुमान लगाया फोर्ड बारी किनारा लगा और गेंचा रही है बाउंडरी के और चारन के लिए बल्ले का बाहरी किनारा लग सकता था बल्ले बास को चौका के रख दिया ओ क्या गेंच थी इस फिल्डर पिल्पिल तयार गेंच को पकड़ने के लिए फिल्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के ऊपर बल्ले बास की अच्छी सूजबूज आसानी से एक रन पुरा किया बल्ले बास कैच जबरदस प्रहार गेंच गई बहुत उपर नए बल्ले बास आते हुए इनको टीम प्लैंग के मुताबिक खेल कर पारी को संभाना होगा क्या गेंद बाजी की है बॉलर ने ये गई एक और लिकेट है ट्रिक पे हैं जबरदस गेंद बाजी फील्डर ने सही अनुमान के साथ कैच को पकड़ा इसको बेसिक क्रिकेट खेमना चाहिए बस अपना नैच्रल गेम खेने बॉलर की परफेक्ट लेंद डिलिवरी पहुच शांदार बल्ले बास दुविधा में चार रन के साथ ही ओवर समप दुआ स्पिन का समय आकरमण के लिए आ रहे हैं आफ स्पिनर गेम रफतार से बाउंडरी के ओर जाती हुई चार और रन मिलेंगे बैटिंग टीम को स्विंग किया और चूके भागे शाली रहे बल्ले बास फील्डर्स मैदान में जा रहे हैं बहुत सुन्दर गेंड़ स्विंग करती हुई आई आफ सार ओ ये काफी ख़दर नाक हो सकता है बल्ले बास के लिए बेल जुड़ा चुके एक ही पर तीसरे अंपाइर को रेफर किया गया है वाह कमाद दिखाया की पर ने तेजी से बॉल की लाइन में आए और स्टंप कर दिया इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं कवानी चाहिए और लगता अब इसे रोपना संभाव इन रनों के साथ बल्लेबास का खाता खुला ओगर को समाथ किया चोके के साथ प्रियम पेस का प्रेयोग कर रहे है ताकि विपक्षी टीम के रनों पर अंकुष्ट लगा सके अब आमे स्विंग करते डिलिवरी बल्लेबास बहुत मुश्किल में गेंद बास का बढ़िया प्रदर्शन इस बार ठेकी एक छोटी गेम दन दनाती हुई गेंद बाउंडरी में पाफेक्ट दिलिवरी बल्लेबास पूरी तरह समंझस में गेंद बास के इस डिलिवरी ने बल्लेबास को बीट कर दिया है बहुत अच्छी फील्डिंग का नजारा अब ऐसा प्रदर्शन बरकरा रहना चाहिए बढ़िया रनिंग सुरक्षित क्रीस में वापस आए ये है एक जबरदस शाट तलाईयों का अच्छा इस्तमाल ये इनको पुचाय सीधा स्टैंड आउट क्या जबरदस भाडू डिलिवरी उना के रख दिया बेल्स को और गेम गई चार रन के लिए फोव ये आउट दे दिया गया अमपायर गोरा बल्लेबाज अमपायर के पैसले से नाखुश लगता है रिव्यू के लिए जाएंगे बल्लेबाज ने इशारा किया रिव्यू का और निरने गया थर्ड अमपायर के पास अमपायर का पहले वाला निरने मानने होगा बल्ल किया बल्लेबाज आउट एक के पीछे ये खोई उन्होंने एक और विकेट एक के बाद एक दूसरी विकेट मिली मौकाय तीन विकेट लेने का ओ चूप गए इस बार आउट बहुत अच्छी फिल्डिंग बैट्समेन को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं दिया इससे जादा आलिशान नहीं हो सकता हाता खोलने का जबरदस तरीका आगे बड़े और ये शॉट सीधा स्टेंट्स के अंदर इन्हें तेजी से भागना पड़ेगा सुरक्षित रहने के लिए बहुत तरीबी मामला हो सकता है नतीजा बल्ले बास के पक्ष में अवामे स्विंग करते डिलिवरी बल्ले बास बहुत मुश्किल में गेंड बास के इस डिलिवरी ने बल्ले बास को बीट कर दिया बहुत सुन्दर गेंड स्विंग करती हुए ओ विगेट कीपर से मील उदू बैटिंग टीम को मिले अतरी तरन फील्डर ने गेंड का बहुत अच्छा नुमान लगाया बल्ले बास के अच्छी सूजबूज आसानी से एक रन पुरा किया और अंट में अच्छी फील्डिंग बहुत अच्छी थ्रोप है कि सीधा स्टंप्स के उपर बल्ले बास ने इशारा किया रिव्यू का और निरने गया थर्ड अंपायर के पास और अंपायर का पहले वाला निरने मानने होगा नया बल्ले बास आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर खना उत्रेगा सीधा बल्ले बास और उड़ा दिया है चेरन के लिए क्या शॉट लगाया बल्ले बास नहीं लगता है गेम मेरान के बाहर जा रही है डॉलर की परफेक्ट लेंड डिलिवरी पौच शानदार बल्ले बास दुविधा में क्या घुमावदार स्विंग है बल्ले बास यहाँ कोई खत्रा नहीं लेना चाहते थे यह आउट दे दिया गया अंपायर द्वारा और अब उन्होंने अंपायर के फैसले पर रिव्यू मांगा है अंपायर ने कहा आउट और जश्म का माहौल फिल्डिंग यूनिट में नए बल्ले बास आते हुए इनको टीम प्लैन के मुताबिक खेल कर पायरी को संभालना होगा स्पिन का समय आकरमण के लिए आ रहे हैं और स्पिनर क्या फिल्डिंग की है जबरदर ओ क्या शॉट था तर्शक दीवाने हो गए हैं और ये स्लाइस कर दिया छे रन के लिए फिल्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के ऊपर बढ़िया रनिंग सुरक्षित क्रीस में वापस ओ क्या गेन थी गेन सीधा विक्टो के अंदर बहुत अच्छी डिलिवरी बल्ले बाज रन बनाने में चूप गए है गेन बास तैयार अंतिम रोमान चकोवर फैंकने के लिए गेन बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर गेन फैंकने के लिए काफी रोचक होगा यह आउट गेन सीधा अंदर गुजी और बेल से टकाई एक के पीछे एक यह खोई इनुने एक और विकेट एट्रिक लेने का मौका है अगर वो इस गेन पे विकेट ले लेते हैं तो गेन सीधा विक्टो के अंदर बहुत अच्छी डिलिवरी क्या गेन पाजी की है बॉलर ने यह गई एक और विकेट गेन पास की है ट्रिक क्या शानदार स्पेल डाला है ला जवाब बॉलिंग बल्ले बास शूने पर आओ गेन इस बार रिवर्स बिंग होती हुई बल्ले का बाहरी किनारा लग सकता था टॉट बॉल इस सिचुएशन को और खड़ाब कर सकती है बहुत अच्छी फिल्डिंग का नजारा अब ऐसा प्रदर्शन बरकरा रहना चाहिए गेन पास की गुबलेंग गेन बहुत शानदार डिलिवरी अंत में विजेता टीम के लिए ये आराम दैक खेल रहा उनके खेले में हर शो उलास और वो इसके हगदार भी ये लुप अच्छी के खेले में गुबलेंग दैक खेले लिए जा मतारि विए ये ये में अच्छी के जाएव के शच्छी आरामा चार माहिएफगर भी